हेलो दोस्तों, कैसे हैं सभी लोग? BHARTIYA MSALA TADKA kitchen में आप सभी का स्वागत है। मैं शालू, और जो आज हम आप लोगों के लिए recipe लेकर के आए हैं वो है काले चने की कचौड़ी। बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही yummy लगती है। अगर अभी तक नहीं बनाई है ना तो एक बार जरूर बना करके खाइए, घर में सभी को खिलाइए, मतलब मज़ा ना आ जाए तो कहिएगा, बहुत अच्छी लगती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं काले चने की कचौड़ी। तो दोस्तों काले चने को हमने सबसे पहले तो भाई पानी में भिगो करके 4-5 घंटे के लिए रख दिया था। और देखिए 2 कप चने भिगोए थे, फूल कर देखिए कितने सारे हो गए हैं। और इसे हम डाल देंगे कुकर में। साथ ही साथ हमने आधा बॉल पानी भी इसमें डाल दिया है। हाफ टी स्पून नमक डाल देंगे, 2 पिंच मीठा सोडा डाल देंगे। और अब हमें इसमें 4 से 5 विसल लगानी है। ध्यान रखिएगा 4 से 5, क्योंकि इसे अच्छे से गलाना है हमें। और मीडियम फ्लेम पर नहीं, लो फ्लेम पर। एक विसल हम पहले मीडियम फ्लेम पर आने देंगे, उसके बाद 4 विसल हम लो फ्लेम पे लगाएंगे। और चने जब तक पक कर के तैयार होंगे तब तक चलिए प्याज को भी काट के तैयार कर लेते हैं, क्योंकि भाई चने की कचौड़ी है तो प्याज तो डेफिनेटली इसमें पड़ेगा ही। तो देखिए 5 प्याज को हमने एकदम बढ़िया से बारीक काट लिया है। साथ ही साथ हम इसमें 2 हरी मिर्च को भी एकदम बारीक काट लेंगे। और ये देखिए कुकर में 5 विसल भी आ चुकी हैं। गैस को ऑफ कर देंगे और अभी तुरंत नहीं खोलेंगे कुकर को। और देखिए कुकर को हम 5 मिनट के बाद ही खोल रहे हैं, क्योंकि कुकर की जो एयर अंदर होती है ना, अगर थोड़ा बहुत भी चना कच्चा रह गया होगा तो वो एयर में पक गया होगा, इसलिए हमने तुरंत नहीं खोला। देखिए 5 मिनट के बाद खोला है, बढ़िया से देखिए चना पक गया है। अभी आपको हाथ से दबा करके दिखाते भी हैं। ये देखिए बढ़िया से, मतलब बहुत अच्छे से पक चुका है। और अब हम इसे स्ट्रेनर में डाल के इसका पानी अलग कर देंगे। तो भाई कचौड़ियों का स्वाद बढ़ाने के लिए हम इसमें ऐड कर रहे हैं खड़े मसाले। तो हमने लिया 1 चम्मच धनिया, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच सौंफ और थोड़ी सी काली मिर्च। और अब सभी मसालों को हमें रोस्ट करना है। तो देखिए हल्की धीमी आंच पे इन्हें हम चम्मच से चलाते हुए भून लेंगे। और जैसे जैसे ये भुनते जाएंगे ना, वैसे बहुत प्यारी सी खुशबू आने लगेगी। ये देखिए इस तरह से भुनने के बाद इस तरह से कलर हो जाएगा। गैस को ऑफ कर देंगे। मसाले अच्छे से भुन गए हैं। और अब मसाले को हम ठंडा होने देंगे, उसके बाद ही क्रश करेंगे। और ये देखिए चने भी ना हल्के से ठंडे हो गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इन्हें ग्राइंड करेंगे। तो चलिए पहले तो हम इन्हें ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए बढ़िया से एकदम बारीक बारीक देखिए हमने ग्राइंड कर लिया है। और देखिए कचौड़ी बनाने से पहले चने और प्याज को हमें भूनना है, तो इसके लिए हमने गैस को ऑन कर दिया है और पैन में ऐड कर देंगे 1 से 1.5 बड़े चम्मच तेल।
और तेल जब गर्म हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे दो पिंच हींग, half teaspoon ginger garlic paste. Ginger garlic paste को हमें बस हल्का सा भूनना है, फ्लेम को एकदम हमने लो कर देंगे। और देखिए इसमें बस हल्का सा कलर आने तक ही भूनेंगे, बस इस तरह से। ये देखिए अच्छा सा कलर आ गया ना। अब हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज। और देखिए प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक बिल्कुल भी नहीं भूनना है, बस हल्का सा इसे ट्रांसलूसेंट होने तक ही भूनेंगे। तो फ्लेम को अभी कर देंगे मीडियम। और देखिए चम्मच से चलाते हुए प्याज को हम भून लेंगे। ये देखिए बस इसी स्टेज तक हमें प्याज को भूनना है। प्याज हमारा बढ़िया से ट्रांसलूसेंट हो चुका है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे ग्राइंड किया हुआ काला चना। तो ये देखिए चने को भी अब हम प्याज के साथ एक मिनट तक भून लेंगे। फ्लेम को अभी हमने लो कर दिया है। अब लो फ्लेम पे धीरे धीरे हम इसे एक मिनट तक चम्मच से चलाते हुए भून लेंगे। और साथ ही साथ हम इसमें ऐड कर रहे हैं क्रश किया हुआ मसाला। जो हमने मसाला तवे पर भुना हुआ था ना, इसे हमने क्रश कर लिया है। और साथ में हम इसमें ऐड कर रहे हैं दो चम्मच चना मसाला। नमक स्वादानुसार, नमक थोड़ा सा कम ही रखेंगे क्योंकि चने मसाले में भी नमक होता है। और हाफ टी स्पून हमने इसमें ऐड किया है रेड चिली पाउडर। और रेड चिली पाउडर का हमने इसमें ज़्यादा यूज नहीं किया है क्योंकि हमने इसमें काली मिर्च का भी यूज किया हुआ है, साथ ही साथ हरी मिर्च भी हमने ऐड की है। और देखिए चने को हमने एक मिनट तक धीमी आंच पे भून लिया है। और अब लास्ट में हम इसमें ऐड कर रहे हैं बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरे धनिया को भी हम चने के साथ अच्छे से मिला देंगे। और मसाला हमारा बढ़िया से बनकर के तैयार हो गया है। और अब हम इसे कुछ देर के लिए ठंडा होने देंगे। और कचौड़ी का डो लगाने के लिए हमने लिया है तीन कप गेहूं का आटा। इसमें हम ऐड करेंगे वन टीस्पून नमक। और अब देखिए इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और हल्का थोड़ा सा ज़्यादा ही नरम हम इसका डो लगाएंगे, क्योंकि अगर आप नरम आटा गूँथेंगे ना तो कचौड़ी बहुत अच्छी बन करके तैयार होंगी। कचौड़ी या पराठा जो भी आप इससे बनाना चाहें बहुत अच्छे बनेंगे, क्योंकि अक्सर ये होता है ना कि कचौड़ी में एक साइड मसाला हो जाता है, एक साइड आटा हो जाता है। अक्सर ये उनके साथ ज़्यादा होता है जो फर्स्ट टाइम बनाते हैं, तो उनके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है हल्का नरम आटा ही गूँथें। और साथ में हमने थोड़ा सा सूखा आटा रख लिया है। और देखिए आधा कप पानी हमने ऐड किया है आटा गूँथने में। तो चलिए फटाफट कचौड़ियाँ भी भाई बना करके तैयार कर लेते हैं। मसाला भी देखिए एकदम हमारा ठंडा हो चुका है। अब क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम लगाएंगे हाथ पे सूखा आटा। भाई हमने सॉफ्ट डो लगाया हुआ है ना, तो इसलिए हम पहले हाथ पे सूखा आटा लगाएंगे जिससे कि हाथ से चिपके ना। और लोई को हाथ से हल्का सा दबा करके देखिए बढ़ा लेंगे और इसके ऊपर रख देंगे एक चम्मच चना मसाला। ये देखिए, और जैसे आप मोमोज बनाते हैं ना, ज़्यादातर लोग घर पर ही मोमोज बनाना सीख चुके हैं, तो आप क्या करिए उसी तरह से इसको गोल गोल घुमा करके कचौड़ी को बंद कर लीजिए। और अगर आपको कचौड़ी भरनी आती है, बनानी आती है, तब तो कोई बात ही नहीं, बहुत अच्छी बात है, आप आराम से बना सकते हैं इस तरह से। और जो नए लोग हैं वो मोमोज उनके लिए अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि मोमोज की तरह बना सकते हैं गोल गोल घुमा करके। ये देखिए इस तरह से।
अब हम इसे छोटा छोटा देखिए बेल लेंगे, बहुत बड़ा नहीं बेलेंगे। कचौड़ी बना रहे हैं छोटी छोटी अच्छी लगती हैं बेलने में। ये देखिए बहुत हल्के हाथों से हम इसे बेल लेंगे। और सेम इसी तरह से हम अपनी और कचौड़ियाँ बना करके तैयार कर लेंगे। और देखिए सावन का महीना चल रहा है, साथ ही साथ इस समय फेस्टिवल भी होते रहते हैं। तो अगर आप एक चना कचौड़ी बनाएंगे ना त्यौहार पे तो बहुत अच्छी लगेंगी, सभी को पसंद भी आएंगी, मतलब जिसे भी बना करके खिलाएंगे। तो क्यों ना इस सावन के महीने में त्योहारों के मौसम में काले चने की कचौड़ियाँ बना करके खिलाई जाएं और खाई जाएं। तो चलिए फटाफट कचौड़ियों को तल लेंगे। तो देखिए तेल हमने गर्म होने के लिए पहले ही रख दिया था, जब हमने कचौड़ियों को बेलना शुरू किया था ना उसी टाइम हमने रख दिया था तेल को गर्म होने के लिए। और आप भी ऐसा ही कीजिएगा, जब कचौड़ियाँ बेलना शुरू करें ना तो तेल को पहले ही रख दीजिए गर्म होने के लिए। तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, फटाफट आपकी कचौड़ियाँ तल जाएंगी। ये देखिए बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक देखिए हमने इन्हें सेक लिया है। और हाँ, कचौड़ियों को हम मीडियम फ्लेम पर ही सेकेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं। कचौड़ियाँ अगर मीडियम फ्लेम पर सेकेंगे ना तो अंदर तक अच्छे से सेकेंगी। और ये लीजिए कचौड़ियाँ हमारी बढ़िया से बनकर के तैयार हैं। और इन्हें हम सर्व करने से पहले आपको दिखा देते हैं तोड़ के। देखिए दोनों तरफ मतलब पूरी कचौड़ी में अच्छे से मसाला है, दोनों साइड में देखिए, ऐसा नहीं है कि एक साइड आटा है एक साइड मसाला है। इसमें भी देखिए दोनों ही तरफ अच्छे से मसाला है पूरी कचौड़ी में। बहुत अच्छी कचौड़ी बन करके तैयार हुई है। और देखिए आपको हम खा कर भी दिखाते हैं कि कचौड़ियाँ कितनी स्वादिष्ट बनी हैं। हम्म, बहुत अच्छी कचौड़ियाँ बनकर के तैयार हुई हैं। मतलब अगर आप बनाएंगे ना तो आपको बहुत डेफिनेटली बहुत पसंद आएंगी। तो दोस्तों अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, प्यारे प्यारे कमेंट कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए।